नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 24 इयर्स है और ये भविष्य के अरबपति का पाम है। और अभी भी इनके पिता के पास इनके जन्म के बाद लगभग 40-50 करोड़ की तो संपत्ति जमा हो गई होगी। एक ऐसी sign है इनके हाथ में जो बहुत पैसा देती है, है फिश sign ही है सन माउंट पर, पर जो तलवार कट कहते हैं वो वाली sign है। तो ये काफ़ी सुंदर पाम है। हाँ, इस पाम में एक माइनस पॉइंट है, जैसी चाहिए वैसी धन रेखा इनके हाथ में नहीं है, जो स्ट्रांगनेस चाहिए, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा और ज़्यादा प्रोग्रेस करते। पर ईश्वर सबको सब कुछ नहीं देता, पर फिर भी इनको इतना कुछ देगा ईश्वर कि इन्होंने सोचा भी नहीं होगा। ये लेवल की समृद्धि इनको मिलने वाली है और अभी भी मिल रही होगी। एक एक करके हम इनके पाम का एनालिसिस करेंगे। जब किसी व्यक्ति के हाथ में धनुषाकार या सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। इस पाम को देखें तो ये स्क्वायरिश भी है और रेक्टेंगल भी है, तो मेहनती भी भरपूर होंगे और सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होते हैं ऐसे लोग। फर्स्ट फैलेंज का फोटोग्राफ नहीं आया, पर ये थोड़ा सा मुड़ रहा है तो मित्रतापूर्ण व्यवहार होता है। और सेकंड फैलेंज काफ़ी बड़ा है तो लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते होंगे। जब किसी के फैलेंज इस तरह के होते हैं उनको राजनीतिक बातें करना अच्छा लगता है, पॉलिटिक्स की बातें बहुत अच्छी लगती है। और ये बचपन से ही जैसे ही होश संभालते हैं, अभी तो इनकी काफ़ी उम्र छोटी है, शादी भी नहीं हुई है, पर जैसे ही होश संभालते हैं कोई ना कोई राजनीतिक पार्टी के ये लोग फॉलोवर होते हैं। जरूरी नहीं कि व्यक्ति इलेक्शन लड़े, पर एक जगह पर इनके अच्छे खासे एमपी बनने जैसे sign भी है इनके हाथ में, वो भी मैं बताऊंगा, पर थोड़ी सी बुढ़ापे में। अब जब किसी की उंगली छोटी हो तो व्यक्ति बहुत फास्ट निर्णय लेता है और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। एक माइनस पॉइंट जरूर है, जब ये उंगली बड़ी होती है तो लीडरशिप क्वालिटी तो देती है, पर कहीं ना कहीं ईगो प्रॉब्लम भी देती है, यानी छोटी-छोटी बातों में इनका ईगो हर्ट होता है। मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा, जब भी इस तरह का प्रश्न आए तब अपने आप को जवाब दे देना कि ये एक रोग है और उसे निगलेक्ट करने की आदत आपको डालनी पड़ेगी, नहीं तो व्यक्तिगत जीवन में ये बार-बार आपको हर्ट करेगी और आपके परिवार के लोगों को भी बार-बार हर्ट करेगी इसके कारण।
छोटी उंगली फैलेंज मुड़ रहा तो व्यक्ति में पैसे कमाने की ललक अच्छी खासी होती है और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंचती, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। पर ये मनी मैनेजमेंट में कमज़ोर नहीं होंगे क्योंकि इनके मनी ट्रायंगल इनके हाथ में है। इसके अलावा सारी चीज़ों में कमज़ोर होंगे, पर इनके पास इतनी समृद्धि होती है कि ये लोग, चाहे वो अकाउंट हो, मनी मैनेजमेंट, वो सारी चीज़ें स्टाफ के द्वारा हैंडल होती है, तो इनको ज़्यादा तकलीफें नहीं आती। पर पर्सनल लेवल पर अगर सब्जेक्ट आएगा तो मनी मैनेजमेंट को छोड़कर अकाउंट्स और ये सारी जो डॉक्यूमेंटेशन, इनमें सारों में ये कमज़ोर सिद्ध होंगे। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। पहले मैं लेफ्ट पाम का ही फोटो आया, इस पर ही फिश साइन भी आपको दिखा देता हूँ, यानी वापस इस फोटोग्राफ पर नहीं आना पड़ेगा। एक लेफ्ट पाम में भी देखिए, यहाँ से निकली रेखा और ये घूमी, और यहाँ से निकली और ऐसे गई। ये एक साइन है और एक यहाँ पर भी है। ये तो लेफ्ट पाम की है, मैं राइट पाम पे भी दिखाऊंगा और काफ़ी बड़ी है। तो ये तो एक लेफ्ट पाम की है। अब राइट पाम पे आऊँगा तब राइट पाम की साइन मैं बताऊंगा। बुध पर्वत पर भी खड़ी लाइन है, एक दो तीन चार, और ये जो रिलेशन लाइन है ये थोड़ी सी निर्देश रूप से घूम रही है। तो इस तरह के लोगों को अट्रैक्टिव जीवन साथी मिलता है। और बुध पर्वत उभार में हो तो व्यक्ति दो चार भाषाओं का जानकार होता है, बिजनेस माइंडेड होता है, जो वाणी होती है वो मीठी होती है। ये सारा प्लस पॉइंट इस पर्वत से मिलता है। अब इनके सन माउंट पर एक यश साइन बनती बनती थोड़ी सी अधूरी है, कंप्लीट एक आभास सा हो रहा है, पर ये कंप्लीट है कि नहीं पता नहीं चल रहा, पर भविष्य में हो जाएगी मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि इनके पास इतनी समृद्धि आ जाती है कि व्यक्ति को यश ऐसे ही प्राप्त हो जाता है, पर साइन होने के बाद ही मिलती है, उसके पहले नहीं। यहाँ पर देखिए एक सुंदर सी यहाँ से बनी साइन और ये चलकर ऐसे घुमाव ले रही है, और ये ये इस तरह की जब फिश साइन किसी भी सन लाइन पर बनती है और तलवार कट, यानी पतली, तलवार कट तो नहीं कह सकते, पतली, ये बहुत पैसा देती है। ये व्यक्ति को अरबपति बनाती है। अभी इनकी 24 साल की उम्र है, पर यहाँ तक मैं भी इनके पिता के पास अच्छी खासी, मैंने जैसे वीडियो की शुरुआत में बताया, उतनी संपत्ति जमा हो चुकी होगी। तो आप सोचिए व्यक्ति 60-70 साल की उम्र तक कितनी संपत्ति जमा करेगा। मामूली सी चीज़ है इनके लिए अरबपति बनना, मामूली सी चीज़। अपने आप पैसा आता है, अपने आप। एक साइन है और यहाँ पर भी दो तीन साइन है, मैं उस पर भी शो करता हूँ। एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, जो आप लोगों को साफ नहीं दिखेगी, और एक यहाँ पर है। पर ये ना भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, केवल इस साइन के द्वारा ही व्यक्ति बहुत ज़्यादा अमीर बनता है। ये इतनी दमदार साइन है जीवन में, यानी इनके जन्म के बाद इनका परिवार step by step step by step बढ़ते ही गया होगा पैसे के मामले में। और एक खासियत बताता हूँ, इनके हाथ में यहाँ पर स्क्वायर साइन है। ये व्यक्ति को इंटरनेशनल लेवल का काम करवाती है। और यहाँ पर देखिए विदेश से धन प्राप्ति की धन रेखा भी है। तो इनका फैला हुआ कामकाज, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कहो, इस तरह का कामकाज इनके जीवन में होगा, होगा और होगा। और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह व्यक्ति रहता है इस स्क्वायर के कारण। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में तो बल्ले बल्ले है। और बहुत सारे स्क्वायर है और इनका कामकाज भी ट्रांसपोर्टेशन का है, मल्टी सिटी का ही है। पर ये जो छोटे छोटे स्क्वायर मल्टी सिटी का काम करवाते हैं इंडिया लेवल पर, पर जब इस लेवल का स्क्वायर साइन हो तो व्यक्ति इंटरनेशनल लेवल का काम करता है और कई देशों में सप्लाई होती है उस व्यक्ति की। विदेश से संबंध आता है, आता है और आता ही है। और बाकी के जो स्क्वायर है वो मल्टी सिटी का ऑलरेडी इनका 12-15 जगह पर ऑफिस भी है, मल्टी सिटी का कामकाज है ही है और बड़े लेवल का ट्रांसपोर्ट का कामकाज है।
शनि पर्वत पर के पहले यहाँ पर देखें विद्या रेखा है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण भी व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति करता है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, ज़्यादा लोग इनके संपर्क में आएंगे। एक जुपिटर की ओर जाने वाली रेखा व्यक्ति को चार लाभ देती है। पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, या व्यक्ति ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। और चौथा लाभ, जो भी कार्य करते बड़े स्तर का करते। तो कई लोगों को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। यहाँ पर स्क्वायर साइनें बनी हुई है तो ये व्यक्ति को पुश्तैनी जमीन जायदाद दिलाती है जीवन में। ये जो साइन है ये व्यक्ति को विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है, सन माउंट की ओर जब जाती है तो लाइन, और स्क्वायर भी है, इसके लिए विदेश से ही मैं कह रहा हूँ, नहीं तो आया जैसा कार्य किसी और के प्रोडक्ट को सेल करना और उससे पैसा कमाना, किसी और को सेवा देना, पर इनके हाथ में इतना बड़ा स्क्वायर है तो ये इंटरनेशनल लेवल से ही पैसा कमाना क्लियर कट इंडिकेशन होता है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में यहाँ पर इस तरह की साइन हो तो ऐसे लोगों को लॉन्ग टर्म में व्यक्ति राजनीति में भी बना रहता है, इस तरह की साइन हो तो ये भी देखा गया है। और धर्म के प्रति अलग आस्थावान बनाता है। इनकी जो धर्म के प्रति जो आकलन होता है वो किसी को बता भी नहीं पाते, और किसी को बता भी दिया तो वो समझ भी नहीं पाता, ये भी थियरी रहती है। अब इतना अच्छा हाथ होकर वापस एक माइनस पॉइंट इनके हाथ में जुपिटर माउंट का है। जब किसी व्यक्ति का इतना बड़ा जुपिटर माउंट हो पर ये यहाँ पर बॉल की तरह उभार ले और थोड़ा सा शनि पर्वत की ओर जाए तो ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं रहती है, रहती है और रहती है। ये एक माइनस पॉइंट है इनके जीवन का। हाँ, बचपन से जोर में सर पे लगाओ और अभी भी याद होगा तो पति पत्नी के बीच में प्रॉब्लम नहीं होगी, नहीं तो उनमें भी खटराग चलेगा और पारिवारिक समस्याएं तो रहती है। इसका मैं उपाय दे दूंगा इनको। तो ये एक माइनस पॉइंट इनके हाथ में है। अब जुपिटर माउंट जब बड़ा होता है तो ऐसे लोगों को ना सुनने की, यानी किसी को किसी की सुनते नहीं, सुनाने की आदत होती है।
इनका दबदबा भी अच्छा होता है। कहीं समाज में गए तो चार लोग उठकर इनको जगह देंगे बैठने को। खाने के शौकीन होते और जो भी कार्य करते बड़े स्तर का करते। हाँ, ये कब किसकी सुने, जब इनके ऊपर इससे भी बड़े जुपिटर माउंट वाला व्यक्ति आए तो उसकी सुनेंगे, बाकी इनसे नीचे जुपिटर माउंट वाला कोई सुनेगा ही नहीं, उसकी सुनेंगे नहीं, खुद ये सुनाएंगे, ये एक रहता है। अब ये जो लाइन है, ये लाइन का मतलब है व्यक्ति को कंटिन्यू प्रोग्रेस और साथ साथ में कभी कोई खराब समय में आ जाए तो ऐसे लोगों को हालत खराब नहीं होती, अपनी जगह पर टिके रहते। तो इस तरह की स्थिति तो इनके हाथ में नहीं है कि खराब समय इनके हाथ में कहीं पर भी शो नहीं हो रहा, ठीक है, थोड़े से अप डाउन्स है, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं है। ये स्क्वायर साइन का मतलब होता है व्यक्ति बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी लेता और इनके जीवन में ऐसी भी प्रॉपर्टी है, इस तरह की फिश साइन वालों को बहुत आती है। और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। जैसे अथॉरिटी का मतलब है अभी पिता बिजनेस संभाल रहे, ये छत्तीस साल के बाद हो सकता है पिता रिटायर्ड हो जाए और इनको काम सौंप दे, अभी बेटा तुम देखो। तो इस तरह से अथॉरिटी पोजीशन मिलती है। बड़े घर में रहने का सौभाग्य मिलता है और बोलने के कार्य में मास्टर होते ये लोग। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पाँच, छः, ये लाइनें व्यक्ति को धार्मिक बनाती है, सेवाभावी बनाती है। पामिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है और मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट होते हैं। और अभी भी इनके जीवन में मल्टीपल इनकम है ही ऑलरेडी। ये मंगल शरीर में एनर्जी भरपूर देता है, जमीनों से भी बेनिफिट भरपूर देता है जब दोनों मंगल अच्छे हो। पर इनको अपशब्द बोलने की बहुत ज़्यादा आदत होती है और इस पीरियड में तो बहुत ज़्यादा बोलते होंगे, क्योंकि जवानी के पीरियड में बहुत ज़्यादा अपशब्द बोलता है। पर जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी कम जरूर होगा, पर एकदम निकलेगा नहीं। और फिर एकदम बुढ़ापा आता है जब हाथ पैर नहीं चलते, उस समय बहुत ज़्यादा अपशब्दों का प्रयोग करता है व्यक्ति जिनके मंगल अच्छे होते हैं। बाकी मंगल पर कोई माइनस पॉइंट नहीं है इनके हाथ में। भारी मंगल भी काफ़ी अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे तो एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है, जो इनके हाथ में इस तरह का कोई हैवी संकट है ही नहीं। चंद्र पर्वत पर जाने वाली रेखा है, ये व्यक्ति को विदेश घुमाएगी और चंद्र पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति का विदेश से संबंध आता ही। और इनके पास इतनी मनी होती है कि विदेश जाना इनके लिए बाएं हाथ का खेल होता है, ये लोग घूमने भी जा सकते हैं।
पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी चीज़ें अच्छी लगती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है, अच्छे परचेसर होते हैं। परचेस में इनको बिठा दो तो चार चाँद लगे, इतने अच्छे परचेसर होते हैं। तो ये सारा एडवांटेज इनको मिलता है। और साथ में फिश साइन वालों को मनी ट्रायंगल न भी हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता, पर ये मनी ट्रायंगल इनका बना हुआ है। तो अच्छी खासी संपत्ति इनके जीवन में जमा होगी। और थोड़ी सी लाइनें ज़्यादा है तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा एसिडिटी का प्रॉब्लम तो इनको क्रिएट होगा ही जीवन में। अब शुक्र पर्वत देखें तो शुक्र पर्वत पर कोई कमी नहीं, ये लग्जरी लाइन देखिए, ये शुक्र रेखा और उससे शाखाएं निकलती है। ऐसे लोग महंगी महंगी गाड़ियों में घूमते। दो तरह के लोग महंगी गाड़ियों में घूमते, एक इस तरह की रेखा वाले और शुक्र पर्वत पर कोई फिश साइन हो तो। ये दो जगह पर व्यक्ति लग्जरियस गाड़ियों में घूमता है। तो ये इस तरह की रेखा है इनके हाथ में और सारी मोटी रेखा है, कोई चिंता की बात नहीं है। शुक्र पर्वत अच्छा है, कपड़े अच्छे पहनेंगे, अच्छी तरह रहेंगे, इस तरह की इनकी मानसिकता रहेगी। और ये जो फोर्क बनता है ये व्यक्ति को यात्राएं भरपूर करवाता है। अब इनकी हृदय रेखा देखें तो एक पार्ट यहाँ से निकला, तो शुरुआत में तो ये थोड़े से आदर्शवादी तो नहीं, ये केवल यहाँ से ही निकल रही है, यानी शनि पर्वत के आसपास से ही निकल रही है। और ये लाइन यहाँ तक चलेगी इस पीरियड तक, और ये पीरियड होगा लगभग 36 के आसपास तक। 36 तक थोड़े से भी आदर्शवादी रहेंगे और ये लाइन इनको गुस्सा दिलाएगी, हमेशा गुस्सा जहन में रहेगा इनके। एक लाइन, दो लाइन, ये मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा देंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये लाइन माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में होती है और काफ़ी लाइन है, बहुत अच्छी सेवा करेंगे माँ बाप की। एक लाइन, दो लाइन, ये फ्लड लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और एक छोटी फिश साइन यहाँ पर भी शो हो रही है। ऐसे लोग बिजनेस बहुत शार्प होते हैं, बिजनेस में अति शार्प। एक यहाँ पर भी है, ये लोग बिजनेस में अति शार्प होते हैं। इनको अगर कोई 20 मिनट भी प्रेजेंटेशन के लिए आया तो वो जैसे प्रेजेंटेशन शुरुआत करेगा 2 मिनट में समझ सकते हैं, इतने शार्प होते हैं ये लोग, जिनके बुध पर्वत पर फिश साइन होती है।
अब माइंड लाइन, माइंड लाइन पर एक ब्रेक है इनके, ये लगभग अठारह के आसपास यहाँ पर ब्रेक है। ये एक डेढ़ साल इनका अच्छा नहीं गया होगा, कोई ना कोई ऐसी घटना घटी होगी जो इनके मन को विचलित किया होगा, और उसके बाद ये माइंड लाइन सुंदर रूप से चलकर यहाँ तक चलकर सीधी एंड तक जा रही है। तो ऐसे लोग बुद्धि प्रतिभा के धनी होते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धार्मिकता भी आएगी। बाहर वालों के लिए उत्तम रहेंगे, घर में एक व्यक्ति को थोड़ा ज़्यादा बोल बोल करेंगे और बुद्धि प्रतिभा पाँच मिनट में भी बर्बाद नहीं करता, कोई ना कोई ज्ञान लेने की कोशिश करता है। बाकी माइंड लाइन पर कोई तकलीफ कहीं पर भी नहीं है। ठीक है, थोड़ी सी लाइनें रहती है, थोड़ा सा दबाव रहेगा, इसके अलावा नहीं। बाकी ये ब्रेक के बाद व्यक्ति बहुत जीवन में सीरियस बन जाता है, यानी उसके पहले इतना सीरियस नहीं होता। अब इनकी जीवन रेखा पर देखें तो ये जो पीरियड गया होगा ये इतना अच्छा नहीं गया होगा, ये बारह के आसपास का पीरियड एक दो साल का इतना अच्छा नहीं गया होगा, क्योंकि यहाँ पर डिस्टर्बेंस भरपूर है। और एक बहुत बड़ा ऑफशूट लगभग तेरह या चौदह साल के आसपास इनको भरपूर ऑफशूट मिला है, तो कोई ना कोई अच्छी वस्तु इनके जीवन में हुई होगी इसी पीरियड में। उसके बाद देखें तो इस लाइन ने इनके जीवन में अठारह के आसपास ये जीवन रेखा को टच कर रही है, हैवी इलू इलू हुआ होगा, जैसे एक दूसरे के पिक्चर में होता है वैसा रिलेशनशिप इनके जीवन में आई होगी अठारह साल के आसपास। उसके बाद तेईस चौबीस के आसपास एक बहुत बड़ी राहु रेखा ने काटा था, ये एक साल पूरा इनका खराब गया होगा और नेगेटिव फीलिंग से गुजरे होंगे, चीजें डिस्टर्ब होते हुए इनको दिखी होगी। इसके बाद ये जो लाइन है ये यहाँ पर अगर टच करती है और ये टच कर रही है तो ये लगभग इनके उम्र में अभी छः महीने या बारह महीने के अंदर इनके जीवन में सहनाई बजनी चाहिए ये लाइन के द्वारा। उसके बाद देखें पच्चीस की हो गई, ये लगभग चौबीस समझो, और ये पच्चीस में शादी, छः महीने या बारह महीने में इनके जीवन में सहनाई बजेगी। उसके बाद इनके जीवन में ट्वेंटी नाइन में एक राहु रेखा काट रही है और इसी पीरियड में एक ऑफशूट भी है, तो कोई ना कोई घाटा भी जाएगा, इनको कोई सफलता भी मिलेगी जीवन में। उसके बाद थर्टी वन में एक राहु रेखा काट रही है, छोटी सी, इतनी बड़ी नहीं है, छोटी छोटी राहु रेखा है। थर्टी वन के बाद थर्टी ये ट्वेंटी नाइन, थर्टी वन और ये थर्टी थ्री और ये थर्टी फाइव, इतनी राहु रेखा इनको यहाँ पर डिस्टर्ब कर रही है। और एक थर्टी एट में थोड़ी सी बड़ी है, इसकी आधी है, पर ये भी थर्टी एट में भी इनको परेशान करेगी। और एक छोटी सी फोर्टी के आसपास है। और इसी इस बीच भी बहुत सारे ऑफशूट है, तो कोई ना कोई सफलता इनको जीवन में मिलती ही रहेगी। और एक लास्ट राहु रेखा इनको 46 या 47 के आसपास और छोटी सी 45 के आसपास है, उसको छोड़कर कोई खास राहु रेखा है नहीं, सारे ऑफशूट ही ऑफशूट है। और ये सारी यात्रा रेखा है। तो इस तरह की इनकी जीवन रहेगी। और अब चलते इनकी धन रेखा पर। धन रेखा ये देखिए, ये फैली फैली तो नहीं कह सकते, पर इतनी सशक्त नहीं है जैसे तलवार कट चाहिए वैसी नहीं है। अगर यही धन रेखा अच्छी होती तो ऐसे लोग 700-700 करोड़ का टर्नओवर सालाना करते हैं, पर इस तरह की धन रेखा में ये 700 करोड़ नहीं कर पाएंगे। हाँ, पर इस पर्वत की जो लेफ्ट हैंड में भी फिश साइन है, काफ़ी बड़ी बड़ी है, तो हो सकता है मेरे हिसाब से ये 150 करोड़ के आसपास होना चाहिए, पर वो लेफ्ट पाम को अगर काउंट करे तो ये 300 करोड़ के आसपास का टर्नओवर ये जीवन में कर पाएंगे, ऐसा मुझे लग रहा है एक सर्टन एज के बाद। तो कोई छोटा अमाउंट नहीं होता ये टर्नओवर भी। और यहाँ पर देखें तो ये अभी वर्तमान में यहाँ पर चल रहे और ऐसी धन रेखा में भी इनके पास ये 24 साल है, ये 29 में और ये 24 के आसपास ये ऐसी धन रेखा में भी इनके जीवन में कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, इनकम आ रही है, ठीक है। अभी ये शुरुआत है इनके बिजनेस की, तो इनके पास नहीं आ रही है, पिता के पास आ रही है। और ये यहाँ पर थोड़ा सा डिस्टर्बेंस रहेगा, ये डिस्टर्बेंस रहेगा 27 से लेकर 27 से लेकर 30 तक थोड़ी सी ज़्यादा जिगजैग है, तो अप डाउन चलते रहेंगे इस पीरियड में। और 29 में कोई लॉस जाएगा इनको। फिर उसके बाद अगर देखें तो छोटी-छोटी लाइनें यहाँ पर भी कट कर रही है, ये 33 में भी कट कर रही है, 35 में भी कट कर रही है और 37, 38 में भी कर रही है। और इसी पीरियड में राहु रेखाएं भी है, तो छोटे-मोटे नुकसान इनको यहाँ पर भी जाएंगे।
ये लाइन भी इनको नुकसान देगी। ये पीरियड होगा 41 के आसपास और यहाँ पर 42 के आसपास बड़ा सा इन्वेस्टमेंट होगा और छोटे मोटे कट लगेंगे, इनको पता भी नहीं चलता इतने बड़े पाम में। और ये जो विदेश से धन प्राप्ति की रेखा है इनके हाथ में ऑलरेडी है, पर ये जो बिजनेस है ये थोड़ा सा टुकड़े टुकड़े में चलेगा, इतना स्ट्रांगली नहीं चलेगा। पर एक एज के बाद ये काफ़ी स्ट्रांगली चलेगा, यानी ये एज होगी 42 के बाद, 41 या 42 के बाद काफ़ी स्पीड में इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस फॉरेन से जो विदेश से धन प्राप्ति का है वो स्पीड में चलेगा। उसके बीच में थोड़े से अप डाउन्स आते रहेंगे, कभी अच्छा कभी खराब, इस तरह से होता रहेगा, बदलाव आते रहेंगे और यहाँ से एकदम जंप आएगा इनके जीवन में। और ये धन रेखा यहाँ पर देखे तो धीरे धीरे सुधरती सुधरती आगे चल रही है और अप टू एंड तक जा रही है। और बहुत सारी दूसरी भी धन रेखा है, तो कहीं ना कहीं से पैसा जीवन में आते ही रहेगा। ये रेंटेड इनकम की ओर जाता है, इन्वेस्टमेंट की इनकम की ओर, और ये जुपिटर की ओर जाने वाली रेखा। तो ऐसे लोगों को इतनी कमजोर धन रेखा भी हो तो भी पैसा कमाती है लोग, क्योंकि उस साइन में इतना ताकत है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए। और हाँ, एक और साइन है इनके हाथ में जो इनको एमएलए बना सकती है, एमपी बना सकती है राजनीति में, उसका डिस्कशन रह ही गया। ये यहाँ पर ये फोटोग्राफ में कंप्लीट नहीं आई है, पर ये मैं देख चुका हूँ दूसरे फोटोग्राफ में। ये इतनी बड़ी फिश साइन है कि ये लगभग एज 44 या 45 के आसपास ये इनको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी बना सकती है, इतनी बड़ी फिश साइन है ये। तो राजनीति में भी ये चमत्कार कर पाएंगे ऐसा मुझे लग रहा है। और यहाँ पर भी आभास हो रहा है, तो ये कोई ना कोई बड़ा पद मिलता है ऐसे लोगों को। और बाकी बहुत सारी रेखाएं हैं, जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा वैसे वैसे देखते जाएंगे। यहाँ पर भी साइन है, एक यहाँ पर भी है, एक यहाँ पर भी है। ये सारे उच्च पद दिलाने वाली साइन है। अब नेचुरल है, व्यक्ति पैसा कमाएगा तो उसे उच्च पद की लालसा होती ही है और ऐसे लोगों को राजनीति में जाना बहुत आसान काम होता है। ये लोग पैसे के बल पर उस चीज़ को जीत लेते हैं।
तो इनका काफ़ी अच्छा हाथ है, बढ़िया हाथ है। हाँ, इनकी जो धन रेखा थी इसका उपाय मैं इनको दे दूंगा और जुपिटर माउंट का भी उपाय इनको दे दूंगा। बाकी पैसा इनके पास अपने आप आते रहेगा, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।